हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 8 के Mathematics का Chapter 14 Compound Interest. इसका एक video मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है जहां पे मैंने आपको Simple Interest और Compound Interest में क्या डिफरेंस होता है वो एक्सप्लेन किया है और Compound Interest का फॉर्मूला क्या है वो एक्सप्लेन किया है। हमने उसमें फर्स्ट क्वेश्चन भी सॉल्व किया था, तो अगर आपने वो video नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जल्दी से जाके वो video देख लीजिए, फिर ये video चालू कीजिए ताकि आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाए। तो आज हम शुरू करते हैं बाकी के क्वेश्चंस। तो सेकेंड क्वेश्चन दिया हुआ है, Principal 5000 rupees, rate 8% per annum and duration मतलब Number of years N is 3। और क्या कैलकुलेट करने बोला है, Amount एंड Compound Interest. तो सबसे पहले Compound Interest का फॉर्मूला लिख लो, यह आ जाएगा Compound Interest का formula, A is equal to Principal into 1 plus R upon 100 raise to power N. Value substitute करते हैं, Principal दिया हुआ है 5000, Rate दिया है 8 तो यहाँ पे 8 लिख देंगे, एंड एन दिया है 3 तो यहाँ पे 3 लिख लेंगे। तो क्या आ जाएगा, Principal के जगह पे आ जाएगा 5000, 1 प्लस Rate के जगह पे आ जाएगा 8 अपॉन 100 the whole raise to N, N के जगह पे आ जाएगा 3। अब इसको सॉल्व करते हैं, क्या मिलेगा, 5000 इंटू, अभी यहाँ पे इसके ऊपर वाले में जो कट होता है कट कर दो, टू फोर ज़ार एट, टू फाइव ज़ार टेन, टू जीरो ज़ार जीरो। फिर इसको और कट कर सकते हैं ना, टू ट्वेंटी फाइव ज़ार फिफ्टी, टू टू ज़ार, तो हमको क्या मिला 25 और यहाँ पे 2, ये ट्वेंटी फाइव वन ज़ार twenty five plus two twenty seven, तो क्या मिल जाएगा twenty seven upon twenty five, twenty five one ज़ार twenty five plus two twenty seven, तो मुझे मिलेगा twenty seven upon twenty five the whole cube. The whole cube का मतलब पता है ना आपको, तो अगर मैं 2 क्यूब लिखूंगा तो 2 क्यूब का मतलब क्या होता है, 2 मल्टीप्लाइड बाय 2 मल्टीप्लाइड बाय 2, तीन बार आएगा ना 2, बिकॉज ये 3 बार आ रहा है ऊपर। तो 27 अपॉन 25 जब दिया है आपको क्यूब के साथ, तो आप क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे इक्वल टू 5000 into 27 upon 25, 27 upon 25, 27 upon 25। ठीक है, अब इसको कट करके देखो, देखो 25 वन ज़ा, ये हो जाएगा 25 टू ज़ा 50, 0 0, फिर 25 वन ज़ा 25 एट ज़ा 200। अब क्या बचा, 8 into twenty seven into twenty seven into twenty seven upon twenty five. इसको रफ वर्क में सॉल्व करना है, तो ये तीन को पहले मल्टीप्लाई करके देखो रफ वर्क में क्या आता है। तो मैंने यहाँ पे आपके लिए कैलकुलेशन किए हैं, देखो यहाँ पे, तो 27 इंटू 27 यहाँ पे मल्टीप्लाई किया, मुझे मिला 729। फिर वो 729 मिला इसका, उसको फिर से 27 से मल्टीप्लाई करना है, तो फिर से 27 से मल्टीप्लाई एंड आंसर आया 19,683। फिर ये जो आया तीनों को मल्टीप्लाई करके 19,683, इसको मल्टीप्लाई किया ये 8 से, तो मुझे आंसर आया 157464। ठीक है, अब नीचे 25 बचा है, तो मैं क्या लिखूंगा, यहाँ पे आ जाएगा इक्वल टू One five seven four six four divide by twenty five. अब ये डिवीजन करो और जो भी आंसर आया वो आपका Amount आ जाएगा। तो मैंने आपके लिए ये डिवीजन भी देखो यहाँ पे किया हुआ है, this number divide by twenty five. Pause करके एक बार डिवीजन देख लो, क्वोशंट क्या आ रहा है six two nine eight point five six. तो हम लोग यहाँ पे आंसर क्या लिख लेंगे, आंसर लिख लेंगे हम लोग six two nine eight point five six rupees. ठीक है, ये अपना Amount हो जाएगा ना। देखो यहाँ पे हमने Amount कैलकुलेट किया है, पूरा कैलकुलेशन था। ठीक है, तो ये Amount आ गया। मुझे Amount पूछा है प्लस Compound Interest पूछा है। Compound Interest के लिए दूसरा फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, क्या लिखेंगे, ये आ जाएगा formula, amount is equal to principal plus interest. Value substitute करो, Amount मुझे पता है six two nine eight point five six is equal to principal कितना था 5000 प्लस Interest. ये Interest का वैल्यू चाहिए तो उसको वहां पे अकेला कर दिया, बाकी ये 5000 को उधर भेज दो, यहाँ पे प्लस है तो उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो मुझे मिलेगा six two nine eight point five six minus five thousand. Subtract करके क्या आएगा one two nine eight point five six. ये आ गया मेरा Interest. तो मुझे Amount भी मिल गया और मुझे Interest भी मिल गया, दोनों मिल गया। तो फाइनल आंसर क्या लिख सकते हैं, ये आ जाएगा अपना final answer, the amount is rupees six thousand two hundred and ninety eight point five six. यहाँ पे से निकाला था, देखो ये पूरा Amount का कैलकुलेशन था, एंड Interest हमने निकाला rupees one two nine eight point five six. बच्चों ये सारे जो क्वेश्चंस इसमें कैलकुलेशन काफ़ी लंबा होगा क्योंकि यहाँ पे पावर आ जाता है ना, तो पावर आता है तो नंबर्स बड़े हो जाएंगे। ठीक है, तो ये एकदम अच्छे से कैलकुलेशन देखो और खुद से प्रैक्टिस करो। सिर्फ video देखोगे ना और बाद में अचानक से एग्जाम में आपको जाके सॉल्व करना पड़ेगा तो आपको रॉन्ग ही मिलेगा। आप video देखते देखते प्रैक्टिस करो ये सारे कैलकुलेशंस और चेक करो कि आपको भी राइट आता है कि नहीं, क्योंकि देखो ये डिवीजन काफी लंबा है। ठीक है, प्रैक्टिस करोगे तो आ जाएगा, डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन प्रैक्टिस करना पड़ेगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। नेक्स्ट हम करते हैं थर्ड क्वेश्चन में Principal दिया है फोर थाउजेंड रुपीज, Rate दिया है seven point five percent per annum and duration दिया है 2 years. ठीक है, तो हम लोग को वही same amount and compound interest find करना है। दो क्वेश्चंस हमने ऑलरेडी सॉल्व कर लिए हैं, थर्ड वाला आप खुद से ट्राई कर सकते हैं क्या? एक काम कीजिए, video पॉज कीजिए, खुद से ट्राई कीजिए, फिर video प्ले करके देखिए कि मैंने क्या किया है। लेकिन खुद से ट्राई करना है क्योंकि कैलकुलेशंस आपको प्रैक्टिस करने पड़ेंगे। तो ये फॉर्मूला हमको ऑलरेडी पता है, A equal to principal into one plus R upon hundred the whole raise to N. Four thousand into one plus R कितना है seven point five upon one hundred the whole raise to N, N है अपना 2। ठीक है, अब ये देख लो, ये सेवन पॉइंट फाइव अपॉन हंड्रेड को मैं ऐसा लिख सकता हूँ सेवेंटी फाइव अपॉन वन थाउजेंड, नीचे एक जीरो एक्स्ट्रा डाल दूंगा तो ये डेसिमल पॉइंट इधर से इधर मूव हो जाएगा ना। अब 75 के बाद डेसिमल पॉइंट मतलब 75 नंबर हो जाएगा, तो सेवन पॉइंट फाइव अपॉन हंड्रेड को मैं लिख सकता हूँ सेवेंटी फाइव अपॉन वन थाउजेंड।
आया समझ में? तो नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, इसको लिख देंगे 4000 1 प्लस 75 अपॉन 1000, ठीक है। अब इसको कट कर सकते हैं, करना है तो क्या आ जाएगा, ये कट होगा 25 थ्री ज़ा, फिर ये होगा 25 फोर ज़ा हंड्रेड, फिर जीरो ज़ा जीरो। अब इसके बाद तो कुछ नहीं हो सकता। नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा, इसमें एक एक्स्ट्रा स्टेप लिख रहा हूँ, ये 40 इंटू वन फोर्टी प्लस थ्री ऐसे आ जाएगा, तो मुझे मिलेगा 40 plus three upon forty the whole square. 40 plus three कितना होता है, 43 upon forty the whole square. Whole square का मतलब क्या, दो क्वेश्चंस किए हमने इसके पहले। होल स्क्वायर का मतलब 43 अपॉन 40 दो बार आ जाएगा। ये स्क्वायर है ना, इसलिए देखो सेम टर्म, ये वाला टर्म दो बार लिख दिया है यहाँ पे। अब इसको सॉल्व करो, इजी है सॉल्व करना। ये जीरो के साथ ये जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, फिर फोर वन ज़ार फोर टेन ज़ार, ठीक है। फिर इसको चाहिए तो टू टू ज़ार टू फाइव ज़ार, तो मुझे मिल गया five upon two into forty three into forty three, ठीक है। अब ये forty three into forty three इधर ही पता था ना, तो यहाँ पे उसका वैल्यू लिख दो, forty three into forty three मत लिखो, रफ वर्क में forty three into forty three solve करो और वहाँ पे वैल्यू लिखो। तो देखो यहाँ पे forty three into forty three ये जो वैल्यू है वो आ रहा है 1849, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया 1849। अब ये 1849 को 5 से मल्टीप्लाई करो तो ये मुझे मिल रहा है 1849 इंटू फाइव इज 9245, तो इसको मल्टीप्लाई करके मुझे मिलेगा 9245। तो यहाँ पे लिख दिया 9245 डिवाइड बाय 2। अब ये डिवीजन करके बताओ कितना आ रहा है जल्दी से। तो ये मैंने डिवीजन किया, देखो 9245 डिवाइड बाय 2, तो डिवाइड करके मुझे आ रहा है 4622.5। पॉज करके एक बार कैलकुलेशन देख लो। तो यहाँ पे मुझे आंसर आ गया 4622.5। ये क्या है अपना, ये है Amount ए, ठीक है, ये है 4622.5। थोड़ा कैलकुलेशन लंबा था ना इसका। अब इसके बाद Interest फाइंड करना पड़ेगा, Amount मिल गया उसके बाद कैसे फाइंड करेंगे Interest? Interest का तो easy formula, amount is equal to principal plus interest में सब्स्टिट्यूट कर देंगे, ये आ जाएगा amount is equal to principal plus interest. Principal क्या था, 4000, तो यहाँ पे लिख दो 4000 प्लस Interest. Amount क्या है हमको, Amount देखो यहाँ पे दिया हुआ है 4622.5, तो यहाँ पे लिख दिया 4622.5। Therefore 4622.5 minus 4000 is equal to I। ये 4000 को इधर भेज देंगे क्योंकि I का वैल्यू चाहिए। अब इसको सॉल्व करो, क्या मिलेगा, 622.5 रुपीस। ये आ गया अपना आई। तो मुझे Amount भी मिल गया, Interest भी मिल गया। अब फाइनल आंसर लिख देते हैं, ये आ जाएगा अपना final answer. Amount is 4622.5 and compound interest is 622.5। आ गया समझ में बच्चों? ये वाले क्वेश्चन में क्वेश्चन बहुत सिंपल था, लेकिन कैलकुलेशन थोड़े ट्रिकी है, इसलिए आपको कैलकुलेशन ये सारे प्रैक्टिस करने हैं। जिन लोगों ने खुद से किया उनको सब कुछ सेम आया, सेम नहीं आया तो चेक करो कहाँ पे मिस्टेक किया है। कैलकुलेशन करने के दूसरे तरीके भी हो सकते हैं, लेकिन फाइनल आंसर आपका यही आना चाहिए। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो इसका या वीडियो पॉज करके एक बार देख लो। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आधी जनता का जानी दुश्मन वर्ड प्रॉब्लम, आधे लोग डर के ही छोड़ देते हैं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सेम टेबल जैसा ही क्वेश्चन है, खाली वर्ड प्रॉब्लम में फ्रेम कर दिया है। तो 14.1 का सेकंड क्वेश्चन है, Sameerrao has taken a loan of rupees 12,500 at a rate of 12% per annum. उसने लोन इतने रुपए का लिया, तो ये क्या हो गया अपना रुपीज 12,500 हो गया अपना Principal. Rate आर कितना है 12% पर एनम फॉर 3 years. उसने 3 साल के लिए लोन लिया, मतलब एन कितना हो गया 3 years. If the interest is compounded annually, मतलब सिंपल वाला खेल नहीं है, बच्चों का खेल नहीं, कंपाउंडेड एनुअली बड़े लोगों का interest, then how many rupees should he pay to clear his loan. मतलब एंड में वो कितना पैसा भरेगा टू क्लियर हिज लोन, मतलब क्या Interest पूछ रहा है कि Amount. वर्ड्स अच्छे से देखो, बोला है क्लियर हिज लोन, मतलब उसका लोन उसको खत्म करना है। अगर लोन खत्म करना है तो उसको पूरा Amount भरना पड़ेगा ना, जो पैसा लिया वो प्लस Interest, जो भी Interest आया वो दिया, तो उसका लोन क्लियर हो जाएगा। ठीक है, मतलब वो Amount पूछ रहा है। ठीक है, how many rupees should he pay to clear his loan. Simple question, principal पता है, आर पता है, एन पता है, Amount का फॉर्मूला लगा के इजीली आ जाएगा। तो ये मैं सॉल्व करके दे दूंगा, लेकिन आपको खुद से करना है, वीडियो पॉज करो, खुद से सॉल्व करो और जल्दी से आंसर बताओ। तो हम लोग ये फॉर्मूला लिख देंगे। We know that amount is equal to principal into 1 plus R upon 100 the whole raised to n. Principal 12,500, rate 12% per annum and n is equal to 3 years. Substitute करो वैल्यूज, क्या आ जाएगा? Principal के जगह पे आएगा 12,500, 1 प्लस आर कितना है 12 upon 100 the whole raised to 3. Simple, इसको सॉल्व करेंगे, क्या आएगा 12,500। इसको एक काम करो, कट मत करो अभी, ऐसे ही देखते हैं कितना आता है। क्या आएगा देखो, 100 वन सा 100 प्लस 12, 112 हो जाएगा। ऐसे लिख दो 100 plus 12 the whole upon 100 the whole cube. फिर आ जाएगा 12,500 मल्टीप्लाइड बाय, ये कितना हो जाएगा 100 प्लस 12 हो जाएगा 112 अपॉन 100 द होल क्यूब। अभी द होल क्यूब का मतलब क्या है, मैं ये वाले टर्म को तीन बार लिखूंगा ना, क्या आ जाएगा, one one two upon hundred multiplied by one one two upon hundred multiplied by one one two upon hundred. अब ये सौ तो यहीं पे गायब हो जाएगा, ठीक है। फिर ये वाले ट्वेंटी फाइव में कट करते हैं, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। फिर ये देखो ये फोर वन ज़ार और ये आ जाएगा फोर टू ज़ा एट और फोर एट ज़ा थर्टी टू, ठीक है। अब देखो ये फाइव वन ज़ा और ये हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन, फाइव ज़ीरो ज़ा ज़ीरो। और कट होता है ना, देखो ये कट होगा टू टेन ज़ार, ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा, फिर वापस कट करो टू फाइव ज़ा और इसको कर दो टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा। तो मेरे पास क्या बचा, मेरे पास बचा fifty six into twenty eight into fifty six the whole upon five, ठीक है। तो ये कैलकुलेट करना है हमको, fifty six into twenty eight into fifty six the whole upon five. नीचे खाली फाइव ही बचा है, देखो बाकी सब कट हो गया है और ऊपर खाली fifty six, twenty eight and fifty six बचा है, यहाँ पे सिर्फ वन बचा था, ठीक है। सॉल्व करो। तो पहले मैंने फिफ्टी सिक्स को फिफ्टी सिक्स से मल्टीप्लाई किया तो मुझे मिला थ्री वन थ्री सिक्स। फिर जो थ्री वन थ्री सिक्स आया उसको मैंने ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई किया तो मुझे मिला एट सेवन एट ज़ीरो एट। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया और नीचे तो फाइव आएगा, ठीक है। अब इसका डिवीजन भी मैंने कर दिया, देखो यहाँ पे eight seven eight zero eight divide by five तो मिल रहा है one seven five six one point six. तो ये हो गया हमारा amount one seven five six one point six, ठीक है। Amount मिल गया। इसके बाद अभी Compound Interest फाइंड करेंगे क्या, पूछा ही नहीं है क्वेश्चन में तो हम नहीं करेंगे। क्वेश्चन में क्या पूछा है देखो, उसने बोला है how many rupees should he pay to clear his loan. मतलब ये Amount आया, इसके अंदर Principal भी है और इसके अंदर Interest भी आ गया, ठीक है। तो ये अगर पैसा वो Bank को दे देता है तो उसका लोन क्लियर हो जाता है। आप अच्छे से देखो, उसने साढ़े बारह हज़ार लिया था ना, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड लिया था, वो कितना दे रहा है Bank को, सत्रह हज़ार, सेवनटीन थाउजेंड फाइव सिक्सटी वन। ज़्यादा पैसे दे रहा है ना, ज़्यादा क्यों दे रहा है, क्योंकि Principal है प्लस उसके अंदर उसने Interest भी दिया, ब्याज भी दिया साथ में, तो टोटल इतना पैसा हो गया। तो अगर उसने टोटल इतना पैसा दे दिया तीन साल बाद तो उसका लोन क्लियर हो जाएगा। इसका फाइनल आंसर क्या लिखेंगे, तो ये आ जाएगा इसका final answer, Sameerrao should pay rupees one seven five six one point six to clear his loan. इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार। आया समझ में? कैलकुलेशंस खुद से किया बच्चों, जिन्होंने खुद से किया है क्वेश्चन उनके सब स्टेप्स सेम आ रहे हैं क्या? कैलकुलेशन के स्टेप्स हो सकता है आपके अलग हो, लेकिन ये फाइनल आंसर सेम आना चाहिए। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, to start a business Shalaka has taken a loan of eight thousand rupees. तो Principal हो गया एट थाउजेंड रुपीज, At a rate of ten and half percent P A. तो टेन एंड हाफ मतलब टेन वन अपॉन टू, इसको याद है कैसे रीड करते थे? Ten integer one upon two, mixed fraction हमने सीखा था सिक्स स्टैंडर्ड में, p c p a। After 2 years how much compound interest will she have to pay? Compound interest पूछा है और कितने Time बाद? 2 years, तो एन हो गया 2 years. अब ये क्वेश्चन में सबसे चैलेंजिंग पार्ट ये है कि Rate में फ्रैक्शन दे दिया है तो देख के कुछ लोग डर जाएंगे, डरना नहीं है, इसको सॉल्व करेंगे। इसको याद है कैसे कन्वर्ट करते थे हम लोग? टू टेन ज़ा ट्वेंटी प्लस वन, ट्वेंटी वन अपॉन टू लिख देते थे इसको, तो ये हो जाएगा twenty one upon two P C P A. और twenty one upon two divide करके देखो क्या आ रहा है, आपको मिलेगा ten point five P C P A. ये यहाँ पे ही आप देख के इसको क्या टेन एंड हाफ बोलते हैं ना, तो टेन पॉइंट फाइव इधर से भी डायरेक्टली ऐसे लिख सकते हो, या फिर पहले इसको कन्वर्ट करो, टू टेन ज़ा twenty plus one twenty one, twenty one upon two, इसको डिवाइड करके ऐसे चेक करो तो आपको टेन पॉइंट फाइव आएगा। तो हम लोग ने इसको लिख दिया टेन पॉइंट फाइव। अभी हम लोग को फॉर्मूला पता है, वो फॉर्मूले में सब्सटीट्यूट करो और वैल्यू निकालो। क्या करेंगे आगे, ये आ जाएगा formula A is equal to P into one plus R upon hundred to the power N. इसको याद रखने का एक और तरीका है, ये आर हमेशा परसेंटेज होता है ना, तो परसेंटेज के नीचे हंड्रेड आता है, इसलिए आर अपॉन हंड्रेड। ठीक है, अब वैल्यू सब्सटीट्यूट करो, पी का वैल्यू है eight thousand, one plus R कितना है देखो, आर है टेन पॉइंट फाइव, तो यहाँ लिख दिया ten point five upon hundred, N कितना है, एन है टू, तो यहाँ पे ऊपर लिख दिया टू, ये आ जाएगा एट थाउजेंड वन प्लस, ये टेन पॉइंट फाइव को मैं क्या लिख सकता हूँ, एक दो क्वेश्चन पहले लिखा था ना, टेन पॉइंट फाइव को लिख सकता हूँ वन जीरो फाइव, जैसे उसको वन जीरो फाइव लिखूंगा नीचे हंड्रेड के साथ एक और जीरो आ जाएगा। ठीक है, ये बन जाएगा स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करते हैं, कट करो, फाइव टू ज़ा जीरो ज़ा, और ये हो जाएगा फाइव टू ज़ा वन ज़ा, ट्वेंटी वन अपॉन टू हंड्रेड। अभी और कहीं पे कट नहीं हो रहा, तो इसको लिखेंगे eight thousand two hundred into one कितना होता है टू हंड्रेड, तो मुझे मिलेगा टू हंड्रेड प्लस ये ऊपर का ट्वेंटी वन ऐसे ही रहेगा और नीचे हमको टू हंड्रेड मिल रहा है, तो whole square. What is two hundred plus twenty one, it is two hundred and twenty one upon two hundred the whole square. फिर two twenty one the whole square, ये जीरो है यहाँ पे, फिर ये two twenty one upon two hundred the whole square का मतलब ये दो बार आएगा, two twenty one upon two hundred into two twenty one upon two hundred. अब इसको कट करो, कट करके क्या आएगा, यहाँ पे ये जीरो के साथ जीरो कट, जीरो के साथ जीरो कट, फिर ये वाले जीरो के साथ ये वाला जीरो कट, टू वन ज़ार टू फोर ज़ार एट, फिर ये फोर वन ज़ा फोर और यहाँ पे आ जाएगा फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। तो मुझे क्या मिल जाएगा नीचे, मुझे मिलेगा Two hundred and twenty one into two hundred and twenty one divide by नीचे क्या बचा है? फाइव। सॉल्व करो इसको। तो यहाँ पे two twenty one into two twenty one इधर मैंने सॉल्व कर दिया, उसका आया forty eight thousand eight forty one. फिर उसको डिवाइड बाय फाइव करना है, तो मैंने उसको डिवाइड बाय फाइव किया तो मुझे आया nine thousand seven hundred and sixty eight point two. तो इसका आंसर यहाँ पे लिख देते हैं rupees nine thousand seven sixty eight point two. अब ये क्या है अपना? ये है अपना Amount, ठीक है। Amount कैलकुलेट कर लिया। उसने क्या पूछा है? After two years how much compound interest will she have to pay. तो हम लोग को Compound Interest कैलकुलेट करना है। सिंपल फॉर्मूला था, याद है, A equal to P plus I. लगाओ फॉर्मूला। ए का वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया nine seven six eight point two equal to principal कितना है एट थाउजेंड प्लस Interest. अब मुझे ये आई का वैल्यू निकालना है, तो ये एट थाउजेंड को उस तरफ भेज दो, इक्वल टू को क्रॉस करेगा तो क्या बन जाएगा माइनस, तो आ जाएगा nine seven six eight point two minus eight thousand is equal to interest. ये सॉल्व करके आएगा one seven six eight point two equal to interest. तो ये रुपीज हो जाएगा। तो ये हो गया अपना Compound Interest. यही पूछा था, तो फाइनल आंसर क्या लिखेंगे? क्वेश्चन क्या पूछा था? After two years how much compound interest will she have to pay. तो हम लोग लिखेंगे after two years Shalaka will have to pay a compound interest of one seven six eight point two. तो ये आ जाएगा अपना final answer. After two years Shalaka will have to pay a compound interest of one seven six eight point two. Okay, समझ में आया? थोड़ा कैलकुलेशन देखो फिर से ट्रिकी था, लेकिन क्वेश्चन बहुत सिंपल था, सेम फॉर्मूले में सब्स्टिट्यूशन करना है। ये फॉर्मूला दस पंद्रह बार लिख के याद कर लेना है। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आप वीडियो पॉज करके भी देख सकते हो आप लोग। ओके, तो हमारा Practice Set 14.1 यहाँ पे खत्म होता है। ये वाले वीडियो में हमने टू, थ्री, फिर ये क्वेश्चन टू, क्वेश्चन थ्री ये सॉल्व करके Practice Set 14.1 खत्म कर दिया। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें पहली बार आपने Compound Interest का फॉर्मूला यूज किया है, तो आपको Compound Interest का फॉर्मूला बार बार लिखकर याद कर लेना है क्योंकि पूरा प्रैक्टिस सेट सिर्फ कैलकुलेशन ही है। अगर फॉर्मूला याद है तो आप कहीं पे मिस्टेक कर ही नहीं सकते, फुल मार्क्स मिलेंगे हमेशा। ओके, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि वो भी Compound Interest अच्छे से समझ सकें। आप इसका लिंक अपने स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप पर भी डाल सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना न भूलें। बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें और आप कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर्स मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.